कजाकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन यानी एस सी ओ सम्मेलन के स्वागत समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पाक के प्रधानमंत्री Nawaz Sharif का आमना सामना हुआ। दोनों नेताओं ने एक दूसरे का अभिवादन किया। साथ ही मोदी ने शरीफ और उनकी मां की सेहत का हालचाल भी लिया। केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने मंदसौर किसान आंदोलन के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया। उमा का कहना है कि इस आंदोलन के पीछे जो हिंसा आगजनी हो रही है वो सब योजनाबद्ध तरीके से कांग्रेस ने करवाई है और आने वाले दो दिनों में इस बात का खुलासा हो जाएगा कि कांग्रेस के लोग ही इसके पीछे हैं। ये किसानों का आंदोलन नहीं बल्कि कुछ शरारती तत्वों का आंदोलन है। मध्य प्रदेश के मंदसौर में हुई घटना पर कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने कहा, मध्य प्रदेश की घटना निश्चित रूप से दुर्भाग्यपूर्ण है। आज जो लोग किसानों की चिंता करने का नाटक कर रहे हैं, आखिर ये समस्याएं किसकी then है? जब से मध्य प्रधानमंत्री मोदी जी आए हैं, किसानों के कल्याण की कई योजनाएं शुरू हुई हैं। गोरखा जनमुक्ति मोर्चा के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के दौरे के समय उनका विरोध करते हुए जुलूस निकाला और आरोप लगाया कि राज्य सरकार दार्जिलिंग के सरकारी स्कूलों में बंगाली थोपने का प्रयास कर रही है। इसके साथ ही जी जे एम के समर्थकों ने पार्टी प्रमुख विमल गुरुंग के नेतृत्व में जुलूस निकाला और ममता वापस जाओ जैसे नारे लगाए। सहारनपुर हिंसा के मुख्य आरोपी और भीम आर्मी के संस्थापक चंद्रशेखर आजाद उर्फ रावण को हिमाचल के डलहौजी से उत्तर प्रदेश एस टी एफ ने गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच कांग्रेस के उपाध्यक्ष इमरान मसूद ने ऐलान किया है कि कांग्रेस भीम आर्मी के साथ है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साढ़ू सुरेंद्र बंसल के खिलाफ लोक निर्माण विभाग के ठेकों में भ्रष्टाचार के मामले में दिल्ली की भ्रष्टाचार विरोधक शाखा ने अदालत में शिकायतकर्ता राहुल शर्मा को सुरक्षा मुहैया कराने को लेकर अपनी स्टेटस रिपोर्ट पेश की। अदालत को बताया गया कि शर्मा की जान को खतरा नहीं है। केंद्र सरकार की ओर से वध के लिए पशुओं की खरीद बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की अधिसूचना को वापस लेने की मांग को लेकर केरल विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित किया गया। सी एम पिनराई विजयन ने एक दिवसीय विशेष सत्र में पशुओं की खरीद बिक्री पर लगे प्रतिबंध को वापस लेने के लिए प्रस्ताव पेश किया, जो पारित भी हो गया। छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में एक ही परिवार के चार लोगों की हत्या का खुलासा। पुलिस ने वारदात के अड़तालीस घंटे बाद कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। अवैध संबंध इस हत्याकांड का कारण था। बता दें, धारदार हथियार से की गई इस हत्या में पति पत्नी और उनके दो बच्चे शामिल हैं। सोलापुर के करमाला में कर्ज से परेशान एक किसान ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। इस किसान ने सुसाइड नोट में लिखा है कि जब तक मुख्यमंत्री गांव नहीं आते, मेरा और दोस्त का कर्ज माफ नहीं होता है, तब तक अंतिम संस्कार नहीं किया जाए।
यू पी के कन्नौज में एक नाबालिग लड़की की नरबलि दिए जाने की का सनसनीखेज मामला सामने आया। मृतका के मां बाप ने सोने के लालच में आकर तांत्रिक को अपनी बेटी सौंप दी। तांत्रिक ने मासूम की बलि देने से पहले उसके साथ रेप भी किया। अमेरिका में पाकिस्तान के एम्बेसडर ने एक प्रोग्राम के दौरान कहा, हमारे देश को आतंकियों के पनाहगाह के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। उनकी बात को सुनते ही प्रोग्राम में मौजूद हजारों लोग हंस पड़े। ऑडियंस के रिएक्शन से शर्मसार पाकिस्तानी एम्बेसडर ने सफाई दी, लेकिन ठहाके नहीं रुके, वो झुंझला गए। देश भर के पेट्रोल पंपों पर अब हर दिन पेट्रोल और डीजल अलग दाम पर मिलेंगे। जी हां, सोलह जून से केंद्र सरकार पेट्रोल और डीजल पर डायनेमिक दाम लागू करने वाली है। एक दो दिन में इसकी घोषणा भी हो जाएगी। गौरतलब है कि पांच शहरों पर पहले से ही ये पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी के आठवें मैच में श्रीलंका ने भारत को सात विकेट से हरा दिया। टीम इंडिया ने श्रीलंका को जीत के लिए तीन सौ बाईस रनों का लक्ष्य दिया था, जिसके जवाब में तीन सौ बाईस का टारगेट चेज करते हुए श्रीलंका की टीम महज अड़तालीस दशमलव चार ओवर में ही तीन सौ बाईस रन बना लिए और ये मैच सात विकेट से अपने नाम कर लिया। भारत में रेप, छेड़खानी जैसे केस बढ़ते जा रहे हैं। हाल ही में गुरुग्राम का एक शर्मनाक रेप केस सामने आया, जिस पर सिंगर अरिजीत सिंह ने ट्विटर के माध्यम से अपना दुख जाहिर किया। साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्वीट कर बढ़ते हुए रेप केसेस पर सख्त कार्रवाई करने की सलाह भी दी। शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा स्टारर फिल्म जब हैरी मेट सेजल का पहला पोस्टर रिलीज हो गया। फिल्म इम्तियाज अली डायरेक्ट कर रहे हैं। कई दिनों से दोनों फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। फिल्म लोकेशन से दोनों की तस्वीरें भी सामने आई हैं। बड़ी खबरों में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए ए वन न्यूज़ के साथ। नमस्कार।
देश का सुप्रसिद्ध अखबार महानगर मेल लेकर आ रहा है देश की राजधानी में पहली बार Mahanagar global achievers award. Social work, education, fashion, business, yoga, मनोरंजन, सरकारी और गैर सरकारी या हो मीडिया में अहम योगदान देने वाले पत्रकार, इस मंच पर मिलेगा सभी क्षेत्रों में अहम योगदान देने वाले लोगों को भरपूर सम्मान। जी हां, सत्ताईस जुलाई दो हज़ार सत्रह को दिल्ली के इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में सजेगा एक ऐसा मंच जो अनेक क्षेत्रों में विशेष उपलब्धि हासिल करने वाले लोगों को समाज में देगा एक नई पहचान। इस बड़े कार्यक्रम के आयोजक हैं देश के जाने माने वरिष्ठ पत्रकार रणवीर गहलोत।